तो आपको बता दूं दोस्तों, अभी पांच देशों में WhatsApp पहले से बैन है। अब भारत में भी यही चर्चा चल रही है WhatsApp को बैन किया जाए या ना किया जाए। तो दोस्तों कौन से वो पांच देश हैं हमको बताऊंगा इस वीडियो में, तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखें जहां पर WhatsApp बैन हो चुका है और अब क्या अपने भारत में भी बैन होता है या नहीं, ये भी आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ। तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखें। आप एक WhatsApp यूजर्स हैं तो आपके लिए ये वीडियो बहुत काम की है। तो दोस्तों कौन सा कौन सी जगह पर WhatsApp बैन है? सबसे पहला देश आता है दोस्तों चीन। चीन ने साल 2017 में WhatsApp को बैन कर दिया था और अब तक इस पर बैन नहीं हटाया है। मैसेजिंग ऐप के इसलिए भी बैन किया गया है क्योंकि सरकार यहाँ कंटेंट एंड कंट्रोल करना चाहती थी और ये सब कुछ WhatsApp पे मौजूद एन्क्रिप्शन कोड का नतीजा था। रिपोर्ट में यह भी बताया गया है कि WhatsApp को इसलिए भी बैन किया गया है क्योंकि वहाँ पर उसको अपना ही फीचर लॉन्च करना था जिसमें वो वीचैट को प्रमोट किया जा सके। दूसरा दोस्त आता है दोस्तों उत्तर कोरिया, एक और देश जहां WhatsApp को जल्दी से जल्दी मजबूत एन्क्रिप्शन पॉलिसी के चलते बैन कर दिया गया था। किंग जॉन की सरकार ने इस ऐप को साल 2018 में हमेशा के लिए बैन कर दिया। बता दें कि नॉर्थ कोरिया में इंटरनेट भी नहीं है, सिर्फ विदेशी लोकल एलिट नागरिक ही वायरलेस के तरह इंटरनेट का कनेक्शन चला पाते हैं। यूए यूए में भी WhatsApp वीडियो कॉल और फेस टाइम की परमिशन नहीं है। यहाँ WhatsApp की एन्क्रिप्शन पॉलिसी को कोई भी चक्कर नहीं है। बैन इसलिए लगाया गया जिसमें यूए को लोकल टेक्नीशियन और देश के रेवेन्यू को बढ़ाना जा सके। चौथा दोस्त आता है दोस्त सीरिया। इस देश में WhatsApp एन्क्रिप्शन पॉलिसी को बैन कर दिया गया था। सीरिया ने कहा सरकार की दुश्मन एंड टू एंड वेरिफिकेशन इस्तेमाल कर साजिश कर सकती है, इसलिए भी सीरिया ने इसे बैन कर दिया। अब पांचवा देश आता है दोस्तों ईरान। इस देश में हाल ही में सभी मैसेजिंग ऐप को बैन कर दिया जिसमें WhatsApp सिंगल शामिल है। इन सभी प्राइवेसी पॉलिसी के चलते बैन लगाया गया है। साल 2019 में ट्विटर और फेसबुक को भी ईरान ने बैन कर दिया है। तो दोस्तों पांच देश थे जिसका मैंने आपको डिटेल में बता दिया है। और अपने देश में भारत में WhatsApp बैन होता है या नहीं, तो उसका दोस्तों मैं ये कह रहा हूँ, मेरा कहना, मेरी तरफ से ये कहना है कि भैया WhatsApp बैन हो सकता है अपने देश में, क्योंकि WhatsApp अपनी पॉलिसी के लिए चलते हुए पीछे नहीं हट रहा है और सरकार को नाराज़ कर रहा है। तो अब कुछ कह नहीं सकते, अपने आप ही WhatsApp बैन हो सकता है और अब उन देशों में भारत भी लिस्ट शामिल हो सकती है। तो दोस्तों मैंने आपको वीडियो में बहुत सारी जानकारी दी है, आपको समझ में आई है तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। और आपको WhatsApp को लेकर कुछ भी को, कुछ भी प्रॉब्लम है तो मुझे वीडियो के नीचे कमेंट करें, मैं आपको उसका समाधान जरूर दूंगा। वीडियो पसंद है वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, जब तक के लिए बाय।